इस वीडियो के माधिन से आप लोग बने रहेगा बहुत इंपोर्टन्ट है तो आप लोग देखें आगी मैं आपको दिखाना चाहूंगा क्या बड़ी अपडेट निकल की सामने आ रहे हैं उसके बाद मैं आपको दिखाना चाहूंगा साहरा ग्रूप कॉपरेटी सोसाइट के छोटी जमा करताओं को अब 50,000 रुपे मिलेंगी कि सरकार ने धन वापसी की सीमा 10,000 रुपे से बढ़ाकर 50,000 रुपे करती हैं सरकायता मंत्रादा के एक वरिष्ट रिकारी ने बुदवार को यह जानकारी दी अब तक सियासिया सहारा रिफर्ट पोटल के जड़िये कर 4.13 लाग जमा करताओं को 370 करोड रुपे जारी किये जाच चुके हैं अधिकारी ने बताया कि धन वापसी की सीमा बढ़ाने से अगले 10 दिनों में करीब 1,000 करोड रुपे का भुक्तान हो जाएगा सरकार रिफर्ट जारी करने से पहले जमा करता के दावों की जाच कर रह सुप्रीम कोड के 12.13 की अधेश की अंसार पिछले वर्स 19 से माई को सीवी सहारा रिफर्ट खाते से 5,000 करोड रुपे केंदे साहकाई का समित्यों में रिष्टार्ट यार्टिया से कोहर करांसे किये गए थे डिजिटल माध्यम से धर्न वितरण की निगरानी सुप्रीम कोड की जस्टिस से आर्श वास रिट्टी कर रहे हैं चार सहकाई समित्यों का पैसा होगा वापस सहारा समू की चार सहकाई समित्यों में ही निवीश करने वाले का पैसा लोटाए जाएगा इसमें सहारा इंडिया क्रेडिट कॉपरेची सोसाइटी लिम्टेड कोलकाता सहारन क्रेडिट कॉपरेची सोसाइटी लिम्टेड लगनाउ सहारन उनिवर्सल मैंटी प्रच सोसाइटी लिम्टेड फोपाल और स्टाइट मैंटी प्रच कॉपरेची सोसाइटी लिम्टेड है साथ ही जमा करतानी सहारा इंडिया की इन चार सकाई समीटियों में 22 मार्च 2022 से पहले पैसा जमा किया हो पैसा वापश पाने के लिए डिपाउजट अकाउंट नंबर अथार से लिंक मुबाईल नंबर डिजिटल सौर्टिफिकेट या सपासबूर्ग की जड़ुत होगी तोल फ्री नंबर से लिजिए मदल मंत्राला ने तोल फ्री नंबर भी जारी किये हैं जिन पर किसी भी सवाल के लिए फोन किया जा सकता है तो पैसा पाना चाहते हैं तो पोटल पर जाकर के ऑंलाइन करना होगा तो फ्राल को भी है मैंने आपको सब कुछ बता दिया है इसमीं साब साब बताय जा रहा है जिनका भी पोटल पर ऑनलाइन हो रहा है पाँबर पर जाएगी पोटल से 5 लाग तक की पेडमेंट सुरू होने जा रही है नमंबर पर चूप से सुरू हो जाएगी और इसके साथ ब्रांश को भी हो सकता है लिंक कर दिया गाएगा इस वीडियो के माद़े में से योग बताया रहा है सही हैं हो सकता है कि नियोस्कों का पैसा बढ़कर मिले बताय जा रहा है पांच लाग तक जो है नियोस्कों का पैसा भुक्तान सुरू हो सकता है आगे जो भी हमें अपडेट मिलेंगी तो मैं आपको इन्फार्मिशन करूंगा तब तक लिए आप लोग बने रहीगा इस जय हिंदे